हेलो स्टूडेंट, biology class में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम biology class में बात करेंगे पर्ण के प्रकार। पर्ण के प्रकार, type of leaf, type of leaf. पर्ण के दो प्रकार हैं। नंबर एक सरल पर्ण, सरल पर्ण simple leaf, simple leaf. Number दो संयुक्त पर्ण, संयुक्त पर्ण कंपाउंड लीफ। सबसे पहले हम सरल सरल पर्ण की बात करेंगे। सिंपल लीफ क्या है? सरल पर्ण इस प्रकार की पर्ण की संरचना होती है, जैसे ये पर्ण है और ये पर्ण फलक है, एक पर्ण की संरचना है, ये पर्ण फलक है। सरल पर्ण इस प्रकार की पर्ण होती है, इसमें पर्ण फलक के ऊपर ये कटाव पाए जाते हैं, ये छोटे छोटे कटाव पाए जाते हैं, लेकिन ये कटाव होते हैं जो मध्य सिरा तक नहीं पहुंचते हैं, यानी मध्य सिरा है मिडरिब, मध्य सिरा तक नहीं पहुंचते हैं। अक्षिण प्रकार की होती है, अर्थात एक प्रकार से ये कटाव मध्य सिरा तक नहीं जाते हैं, जिसे बोलते हैं सरल पर्ण। कि जैसे आप देखते हैं आम है, पीपल है, इसमें जो पर्ण होती है वो कौन सी होती है? सरल पर्ण। ध्यान रहे इस प्रकार की पर्ण की क्या विशेषता होती है कि जो पर्ण फलक के ऊपर कटाव पाए जाते हैं या कटाव अनुपस्थित होते हैं, इसके ऊपर एक प्रकार से इस प्रकार से भी हो सकते हैं कि जिस पर कटाव नहीं है, ये कटाव नहीं है, इस प्रकार से हो सकती है कि इसके ऊपर कटाव नहीं है और इसके ऊपर कटाव उपस्थित होते हैं, लेकिन ये कटाव मध्य सिरा तक नहीं पहुंचते, जिसे कहा जाता है सरल पर्ण। इसका उदाहरण आम है, पीपल है आदि के अंदर एक प्रकार से इस प्रकार की पर्ण पाई जाती है, सरल पर्ण पाई जाती है। उसके बाद में नंबर दो है संयुक्त पर्ण, कंपाउंड लीफ। संयुक्त पर्ण क्या है? इस प्रकार की पर्ण के ऊपर जो पर्ण फलक है इसके ऊपर कटाव पाए जाते हैं, लेकिन ये कटाव होते हैं जो मध्य सिरा तक पहुंच जाते हैं, जिससे छोटे छोटे क्या बन जाते हैं, पर्णक बन जाते हैं, जिसे क्या बोलते हैं, संयुक्त पर्ण बोलते हैं। जो अभी आप समझेंगे कि इसके ऊपर संयुक्त पर्ण में इस पर्ण फलक के ऊपर कटाव पाए जाते हैं और ये कटाव होते हैं जो एक प्रकार से मध्य सिरा तक पहुंच जाते हैं, जिससे पर्ण फलक छोटे छोटे पर्णकों में बढ़ जाता है। जो आप देख रहे हैं ये संयुक्त पर्ण है। संयुक्त पर्ण के दो प्रकार हैं। नंबर एक पिच्छाकार, पिच्छाकार संयुक्त पर्ण। नंबर एक पिच्छाकार संयुक्त पर्ण। नंबर दो अस्ताकार, अस्ताकार संयुक्त पर्ण। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पिच्छाकार संयुक्त पर्ण की बात करेंगे करेंगे कि पिच्छाकार संयुक्त पर्ण क्या है। इस प्रकार की संयुक्त पर्ण में पर्ण फलक के ऊपर कटाव पाए जाते हैं और ये कटाव होते हैं जो मध्य सिरा तक पहुंच जाते हैं, जो आप इसमें देख रहे हैं। इस प्रकार की पर्ण को पिच्छाक बोलते हैं। पिच्छाक्ष, ये पिच्छाक्ष हैं कि कहां तक पहुंच जाते हैं, मध्य सिरा तक पहुंच जाते हैं, जिसे पिच्छाक्ष बोलेंगे। इसको निम्न भागों में बांटा गया है। नंबर एक, एक पिच्छकी, एक पिच्छकी संयुक्त पर्ण। इसके अंदर क्या होता है कि पर्ण फलक का एक बार विभाजन होता है, पर्ण फलक का एक बार विभाजन होता है। जैसे इसमें देखेंगे, इसमें एक पिच्छकी में पर्ण फलक होता है जिसका एक बार विभाजन होता है, जिसके दोनों ओर पर्णक लगे होते हैं, जिसे बोलते हैं एक पिच्छकी बोलते हैं। ये एक पिच्छकी पर्ण है किसमें पर्ण फलक का एक बार विभाजन होता है। और एक किसमें होती है, जैसे नीम है, इमली है, चना है, इसके अंदर एक पिच्छकी संयुक्त पर्ण पाई जाती है। नंबर दो है द्विपिच्छकी, द्विपिच्छिकी के अंदर पर्ण फलक का दो बार विभाजन होता है। जैसे अब पर्णक होंगे जो इसके ऊपर लगे होते हैं, ये पर्णक लगे हैं, ये है एक प्रकार से द्विपिच्छिकी पर्ण। ये पर्ण, इसमें पर्ण फलक का कितनी बार विभाजन होता है? दो बार। जैसे एक बार आपने देखा और इसके बाद में दूसरा विभाजन ये है, और ये पर्णक यहाँ लगे हैं, इसे द्विपिच्छिकी बोलते हैं। ये बबूल में होता है। बबूल के अंदर एक प्रकार से कौन सी पाई जाती है? बबूल के अंदर ये नीम में है, द्विपिच्छिकी पाई जाती है। एक त्रिपिच्छिकी, त्रिपिच्छिकी संयुक्त पर्ण, इसके अंदर पर्ण फलक का विभाजन होता है जो तीन बार होता है। जैसे एक बार, दो बार, तीन बार, और ये पर्णक यहां लगे होते हैं, ये पर्णक यहां लगे होते हैं, जिसे कहा जाता है त्रिपिच्छिकी। ये सेजना के अंदर होता है। त्रिपिच्छिकी होती है जो एक प्रकार से सेजना में पाई जाती है। बहुपिच्छिकी नंबर चार है बहुपिच्छिकी। इस प्रकार की संयुक्त पर्ण में पर्ण फलक का अनेक बार विभाजन होता है कि जैसे आप ये देख रहे हैं कि दो बार है, यहाँ पर्णक यहाँ लगे हैं, यानी अनेक बार क्या होता है, विभाजन होता है, जिसे कहा जाता है बहुपिच्छिकी। जैसे कि इसमें गाजर है, धनिया है, इसके अंदर एक प्रकार से जो पर्ण होती है वो कैसी पाई जाती है, बहुपिच्छिकी। ध्यान रहे, तो इसमें गाजर धनिया में बहुपिच्छिकी पाई जाती है। तो ये पिच्छाकार है, यानी कटाव होते हैं जो मध्य सिरा तक पहुंच जाते हैं, अर्थात एक पिच्छिकी में पर्ण फलक का विभाजन एक बार होता है, इसमें दो बार होता है, और इसके अंदर पर्ण फलक का विभाजन तीन बार होता है, और इसमें क्या होता है, अनेक बार होता है। अर्थात पार्श्व में छोटे छोटे क्या लगे होते हैं, ये पर्णक लगे होते हैं। आप किसी भी बगीचे में जाकर आप पत्तियों का अवलोकन कर सकते हैं कि इसके अंदर एक पिच्छिकी है या द्विपिच्छिकी है या त्रिपिच्छिकी है या बहुपिच्छिकी है। ये किसी भी बगीचे में आप किसी, जैसे नीम की पत्तियों को आप देख सकते हैं, चने की पत्तियों को देख सकते हैं, इमली है, बबूल है आदि को आप देखें और उनका अवलोकन करें कि इसके अंदर संयुक्त पर्ण का कौन सा प्रकार है।
हस्ताकार पर्ण, यदि हस्ताकार पर्ण की हम बात करें तो इस प्रकार की पर्ण में हस्ताकार यानी हाथ के समान, कि इसमें क्या होता है कि पर्ण फलक का विभाजन होता है, जिसे जो कटाव होते हैं जो पर्णवृंत के शीर्ष भाग तक पहुंच जाते हैं, पर्णवृंत के शीर्ष भाग तक पहुंच जाते हैं और ये पर्ण होती है जो उसके शीर्ष भाग के ऊपर जुड़े होते हैं, ये शीर्ष भाग के ऊपर जुड़े हैं, अर्थात इसकी संरचना है जो हाथ की हथेली की तरह है, जो आप देख रहे हैं, इस कारण इसे हस्ताकार बोलते हैं। यानी हस्ताकार पर्ण है कि जो पर्ण फलक के ऊपर जो कटाव होते हैं वो पर्णवृंत के शीर्ष भाग तक पहुंच जाते हैं, जिसे हस्ताकार बोलते हैं। जैसे एक पर्णी होती है, एक पर्णी में क्या होता है, एक पर्ण जुड़ी होती है, द्विपर्णी में क्या होगा, दो जुड़ी होंगी, त्रिपर्णी में तीन और बहुपर्णी में अनेक पर्ण क्या होगी, जुड़ी होगी। जैसे आप नींबू संतरा है आदि के अंदर एक प्रकार से कौन सी होती है, हस्ताकार पर्ण पाई जाती है, हिंगोटा है, तो इनके अंदर एक प्रकार से क्या होती है, हस्ताकार पर्ण पाई जाती है। इसमें पर्ण फलक का विभाजन होता है, वो कटाव होते हैं जो पर्णवृंत के शीर्ष भाग तक पहुंच जाते हैं, अर्थात उस पर्ण की संरचना होती है जो हाथ की हथेली की तरह हो जाती है, इस कारण इसे क्या बोलते हैं, हस्ताकार पर्ण के नाम से जानते हैं। तो ये पर्ण के प्रकार थे, एक सरल पर्ण सिंपल लीफ है, एक संयुक्त पर्ण कंपाउंड लीफ है। याद रखें, इसमें आपको दो प्रकार बताए गए, एक पिच्छाकार एक हस्ताकार है। पिच्छाकार के अंदर पिच्छाक्ष है और ये प्रकार आपको बताए गए, और हस्ताकार के अंदर आप देख रहे हैं नींबू संतरा आदि के अंदर कौन सी पर्ण होती है, हस्ताकार होती है। और इससे आगे अगली क्लास में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।